साथियों, जय हिंद। B A, B S C, B com, B H S C, B B A, B C A तृतीय वर्ष के विद्यार्थियों के लिए आधार पाठ्यक्रम के अंतर्गत डिजिटल जागरूकता एवं सायबर सुरक्षा की तैयारी के लिए वस्तुनिष्ठ प्रश्न भाग नौ। प्रश्न एक, ऑनलाइन पेमेंट के दो तरीके बताइए। उत्तर, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड। प्रश्न दो, ऑनलाइन भुगतान में रुपयों का ट्रांसफ़र किस माध्यम से होता है? उत्तर, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से। प्रश्न तीन, डिजिटल पेमेंट में सुरक्षा के लिए क्या किया जाना चाहिए? उत्तर, प्रामाणिक भुगतान प्रक्रिया का प्रयोग, अच्छे एंटीवायरस का उपयोग, पासवर्ड को नियमित अंतराल से बदलते रहना आदि। प्रश्न चार, payment and settlement system act कब बनाया गया था? उत्तर, वर्ष 2007 में। प्रश्न पाँच, ई गवर्नेंस के फुल फॉर्म क्या है? उत्तर, इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस। प्रश्न छह, ई गवर्नेंस की तीन उद्देश्य बताइए। उत्तर, शासन को बेहतर बनाना, मॉनिटरिंग करना, नियंत्रण करना। प्रश्न सात, ई गवर्नेंस किसका उपयोग करता है? उत्तर, आईसीटी का। प्रश्न आठ, आईसीटी का फुल फॉर्म क्या है? उत्तर, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। प्रश्न नौ, ई गवर्नेंस के तीन उद्देश्य बताइए। उत्तर, उत्तरदायित्व, पारदर्शिता और भ्रष्टाचार में कमी करना। प्रश्न दस, ई गवर्नेंस के कौन-कौन से तरीके हैं? उत्तर, G to G, G to B and G to C. प्रश्न ग्यारह, जी टू जी का फुल फॉर्म क्या है? उत्तर, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट। प्रश्न बारह, जी टू बी का फुल फॉर्म क्या है? उत्तर, गवर्नमेंट टू बिजनेस सर्विसेज। प्रश्न तेरह, जी टू सी का फुल फॉर्म क्या है? उत्तर, गवर्नमेंट टू सिटीजन सर्विसेज।
प्रश्न चौदह, ई गवर्नेंस के तत्व कौन कौन से हैं? उत्तर, सरकार, नागरिक, व्यापार, इन्वेस्टर आदि। प्रश्न पंद्रह, जी टू सी के चार उदाहरण बताइए। उत्तर, e citizen, e transport, e medicine, e education आदि। प्रश्न सोलह, सी टू जी का फुल फॉर्म क्या होता है? उत्तर, सिटीजन टू गवर्नमेंट। प्रश्न सत्रह, ई डेमोक्रेसी किसका उदाहरण है? उत्तर, सी टू जी का। प्रश्न अठारह, ई टैक्सेशन किसका उदाहरण है? उत्तर, जी टू बी का। प्रश्न उन्नीस, जी टू एन का फुल फॉर्म क्या है? उत्तर, गवर्नमेंट टू एनजीओ। प्रश्न बीस, डिजिटल इंडिया कार्यक्रम के अंतर्गत कौन सी एप्लीकेशन प्रारंभ की गई थी? उत्तर, उमंग। प्रश्न इक्कीस, उमंग का फुल फॉर्म क्या है? उत्तर, unified mobile application for new age governance. प्रश्न बाईस, उमंग ऐप के माध्यम से कौन सी सरकार की सेवाएं प्राप्त की जा सकती हैं? उत्तर, राज्य एवं केंद्र दोनों सरकारों की। प्रश्न तेईस, उमंग ऐप किसने लॉन्च किया है? उत्तर, भारत सरकार ने। प्रश्न चौबीस, उमंग ऐप के माध्यम से कितनी सेवाओं को प्राप्त किया जा सकता है? उत्तर, 127 विभागों की 841 सेवाएं। प्रश्न 25, उमंग ऐप कब लॉन्च किया गया था? उत्तर, नवंबर 2017 में। बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और चैनल के साथ बने रहिए।